आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं solvin cold ds syrup के बारे में, जिसको कि इप्का फार्मास्यूटिकल के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक बहुत ही बढ़िया कंपनी है। इसका जो कंपोजिशन होता है वो होता है पैरासिटामोल, फिनाइलएफ्रिन और क्लोरफेनिरामाइन। इसमें जो पैरासिटामोल होता है वो 250 mg में होता है, फिनाइलएफ्रिन 5 mg में होता है और क्लोरफेनिरामाइन 2 mg में होता है। इस सिरप का यूज कहाँ किया जाता है, क्या कोई साइड इफेक्ट होता है, इसकी क्या डोज रहती है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। इस सिरप का यूज आ, बच्चों में जुकाम में किया जाता है। जुकाम के साथ साथ यदि बच्चों में बुखार है उस कंडीशन में भी इस सिरप को दिया जाता है, क्योंकि इसमें जो पैरासिटामोल है वो 250 mg होता है, तो इसके बच्चों की बुखार भी उतर जाती है। लेकिन कई बार आ, solvin cold ds देते देते भी बच्चों की बुखार नहीं उतरती है, तब डॉक्टर इस सिरप के साथ मेफ्टाल पी सिरप भी प्रिस्क्राइब कर देते हैं, जिसको देने से बुखार उतर जाती है। और आ, अगर कोई इन्फेक्शन है बच्चों में तो उसके लिए डॉक्टर एंटीबायोटिक की सिरप का आ, यूज करते हैं, जैसे कि सिफिक्सिम सिरप हो गई, अमोक्सिक्लेव सिरप हो गई। इसके अलावा डॉक्टर कंडीशन के हिसाब से दूसरी एंटीबायोटिक भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। ये तीनों जब कॉम्बिनेशन में दी जाती है तो बहुत ही बढ़िया काम करती है, इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं दोस्तों। अब हम जानते हैं क्या कोई इसका साइड इफेक्ट होता है। साइड इफेक्ट एज सच कोई भी देखने को नहीं मिलता है, लेकिन किसी किसी बच्चे में आ, आपको पेट में जलन हो सकती है, उल्टी की शिकायत हो सकती है, आ, तो ये कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा भी और कोई साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है, लेकिन न के बराबर। सो दोस्तों, अगर ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट देखने को मिलता है तो आप डॉक्टर से कांटेक्ट कर सकते हो। अब हम जानते हैं इसकी क्या डोज रहती है। तो जो इसकी डोज रहती है वो रहती है आपको जो तीन साल से बड़े बच्चे होते हैं उनमें five M L doctor condition के हिसाब से इसे दिन में तीन टाइम भी प्रिस्क्राइब कर देते हैं और दिन में दो बार लेने की भी सलाह दे देते हैं। ये सिरप आपको जब भी बच्चों को दो तो कुछ खिला पिला के देने के बाद ही देना, वरना कई बच्चों में इसे लेकर पेट में जलन जैसा कुछ फील हो सकता है। Thank you दोस्तों, होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।